Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो सामने जो प्लांट आपको नज़र आ रहा है ये है तिल का पौधा, जिसको मैंने अपने घर पे ही गमले में जो है वो ग्रो किया है। तो आज मैं जो तिल है उसकी हार्वेस्टिंग करने जा रहा हूँ, या जो तिल हैं वो कैसे इस सीड पॉट से निकालते हैं उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ कि जो तिल है वो कैसे तैयार किए जाते हैं और जिनको आप घर पे ही उगाकर जो है वो पूरी तरह से तैयार कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, ये वाले जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये पूरी तरह से मैच्योर होने के बाद ड्राई अप हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो सीड पॉड थे वो अब हमारे जो है वो पूरी तरह से ड्राई अप हो चुके हैं। इससे पता चलता है कि ये मैच्योर हो चुके हैं। देखिए, जो तिल के पौधे का लाइफ स्पैन होता है वो तीन से साढ़े तीन महीने के आसपास का होता है। उसके बाद ये कम्प्लीटली ड्राई अप होके जो है इसका सूख जाता है और इसके ऊपर बहुत सारे जो सीड पॉड होते हैं वो भी ड्राई अप हो जाते हैं। तो इनके अंदर जो तिल है वो होते हैं जिन्हें मैं आज जो है वो निकालने वाला हूँ। तो इसको तिल को इसके अंदर से निकालने के लिए आपको क्या करना होता है कि ये जो सीड पॉड आपको नज़र आ रहा है, इस पूरे सीड पॉड को ही हमें जो है वो तोड़ना होता है और तिल जो है इसके अंदर होते हैं छोटे-छोटे। तो सबसे पहले इसको हार्वेस्ट किया जाएगा और उसके बाद इसके अंदर से जो तिल है वो निकाले जाएंगे। तो मैं भी आज यही जो है वो करने वाला हूँ। तो एक एक करके जितने भी सीड पॉड हैं वो सारे मैं एक एक करके तोड़ लूँगा। तो जितने भी सीड पॉड हैं सारे रिमूव कर दीजिए। आप देख सकते हैं कि जब मैं सीड पॉड तोड़ रहा था और जब मैंने इसको उस ट्रे के अंदर डाला तो बहुत सारे छोटे-छोटे तिल जो है वो इसके अंदर से निकल गए। तो बस सीड पॉड से तिल निकालने के लिए आपको क्या करना है, इसको उल्टा कर देना है। उल्टा करके ऐसे आप क्रश करेंगे तो इसमें ऐसे आपको जो है तिल निकलते हुए जो है वो नज़र आएंगे। ये देखिए, तिल इसके अंदर से निकलेंगे। अभी तो मैंने बस एक प्लांट से ही जो है वो सीड पॉड कलेक्ट किए हैं, लेकिन सारे प्लांट अभी मैच्योर नहीं हुए, तो जैसे मैच्योर होंगे उनके भी तिल मैं कलेक्ट कर लूँगा। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने तिल जो है वो काफ़ी इकट्ठे कर लिए हैं। एक प्लांट से इतने तिल आपको मिल जाएंगे और मेरे यहाँ पे काफ़ी प्लांट जो है वो मैंने ग्रो कर रखे हैं, तो उनसे भी मैं बाद में जो है वो हार्वेस्ट कर लूँगा। तो ये मेरे तिल जो है वो तैयार हो गए हैं और मैंने तिल जो है वो इकट्ठे कर लिए हैं। तो आप भी अपने घर में तिल का पौधा उगा के जो है वो तिल कलेक्ट कर सकते हैं।
तो उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.